एलो फ्रेंड्स है में इस प्रॉल्म को सॉल करते हैं, क्वेशन क्या कहता है, इफ अंडर रूट 2 इस एक्वाल तू 1.414, ते स्क्वाइर रूट अफ अंडर रूट 2 माइनस वन दिवाइड़ बाइ अंडर रूट 2 प्लस 1 इस नियरस तू, स्क्वाइर रूट निकाला जाए, तो यह किसके नियरस्ट होगी और जो इन्फॉरमेशन का यूज करना है, वह हमें क्या यूज करना है, कि अंडर रूट 2 बराबर कितना है, 1.414 है, ठीक है, आइए हम सबसे पहले इस डिनोमिनेटर को सिंप्लिफाइ कर लेते हैं, अभी सिंप्लिफाइ करने के लिए हमें क्या करना होगा, अंडर रूट 2 माइनस 1 डिवाड़े बाइ अंडर रूट 2 प्लस 1 है, उपर नीचे माटिप्लाइ कर देते हैं, हम अंडर रूट 2 माइनस 1 से, नीचे माटिप्लाइ कर देते हैं, अंडर रूट 2 माइनस 1 से, और यह चेंज हो जाता है, कि इसमें, अंडर रूट 2 माइनस 1 क whole square और नीचे change हो जाता है under root 2 का square minus under root 1 का square that is equal to under root 2 minus 1 का whole square divided by 2 minus 1 फर्दर इसको simplify करें तो क्या हो जाएगा under root 2 minus 1 का whole square और नीचे जो value बचेगी वो क्या बचेगी 2 minus 1 बचेगी अब हम क्या करते हैं यह जो value है under root 2 minus 1 इसको expand कर देते हैं तो यह value हाजाएगी under root 2 का square minus 2 under root 2 plus 1 ठेक है under root 2 की value क्या होती है 2 हो जाएगी minus 2 into under root 2 की जो value है क्या होगी वो 1.414 plus 1 तो 1 और 1 यह जोड़के क्या जाएगा यह हो जाएगा 3 minus और 2 से जब 1.414 को multiply करेंगे तो क्या हैगा 2.828 इन दोनों को substract करने पर जो value आती है वो क्या आती है 3.414 को जाएगी और 2 से जाएगी